Hello everyone, welcome to our YouTube channel technical society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज हम देखने वाले हैं difference between C, C plus plus and Java. ठीक है, तो बहुत सारे हम इस पे डिफरेंस देखने वाले हैं कि सी और C plus plus और जावा में क्या डिफरेंस है। ठीक है, तो जैसा कि आप सबको पता है कि जो हमारा सी है वो क्या है, हमारा बेसिक लैंग्वेज है। ठीक है, सी जो हो गया वो हमारा बेसिक लैंग्वेज हो गया। ठीक है, जिसमें जितने भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं, ठीक है, हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, उन सब का बेस आप बोल सकते हैं कि सी है, क्योंकि सी का ही कॉन्सेप्ट सब जगह यूज होता है। ठीक है, सी को ही इम्प्रूव कर करके हमने अलग-अलग लैंग्वेज को बनाया है। ठीक है, तो हम ये देखते हैं कि C++ क्या है। ठीक है, तो मान लीजिए जैसे आपने प्रोग्रामिंग किया होगा तो वहां पे हम क्या लिखते हैं, ए प्लस प्लस। इसका मतलब क्या होता है कि ए में प्लस वन कर दो। ठीक है, ऐसे ही अब इसका नाम क्यों पड़ा C++, वो हम थोड़ा सा जान लेते हैं। ठीक है, तो C++ मतलब क्या हुआ, C++ मतलब हुआ सी प्लस वन। ठीक है, अब सी प्लस वन मतलब क्या हुआ, तो जो ये हमारा पुराना वाला सी लैंग्वेज है ये same to same C plus plus में आ गया। ठीक है, जो हमारा पुराना वाला सी का जो कॉन्सेप्ट है वो पूरा सेम उठा के हमने C++ में डाल दिया, लेकिन उसमें हमने एक और कॉन्सेप्ट डाला, उसका नाम है उप्स। अब उप्स क्या होता है, उप्स होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। ठीक है, तो इसमें हमने सी वाला कॉन्सेप्ट डाला और नया हमने एक कॉन्सेप्ट डाला उप्स का। ठीक है, और ये क्या बन गया, C++। अब C++ को थोड़ा सा और इम्प्रूव करके हमने क्या बना दिया, जावा बना दिया। ठीक है, तो I hope आपको तीनों समझ में आ गया होगा कि सी क्या है, C++ क्या है और जावा क्या है। ठीक है, और कैसे ये इन्वॉल्व हुआ, मतलब कि आगे ये कैसे बढ़ा। सी हमारा बिल्कुल बेसिक है, उसमें हमने उप्स का कॉन्सेप्ट डाला, C++ बना। अब C++ में और भी इम्प्रूवमेंट करके उसे फास्ट बना के बहुत सारी लाइब्रेरी बना के हमने क्या नया एक लैंग्वेज बना दिया, जावा बना दिया। ठीक है, तो C++ और जावा बिल्कुल सेम होती हैं। ठीक है, लेकिन C++ है वो बिल्कुल हार्डवेयर के करीब होता है। ठीक है, और जावा जो होता है वो हार्डवेयर से काफ़ी दूरी पे काम करता है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम इसमें डिफरेंस देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम डिफरेंस देखने वाले हैं बेसिस ऑफ प्रोग्रामिंग पैराडिगम। ठीक है, तो ये जो हमारा सी है ये क्या है, प्रोसीडरल लैंग्वेज है। ठीक है, या इसको आप क्या बोल सकते हैं, फंक्शनल लैंग्वेज बोल सकते हैं। ठीक है, ये किसके ऊपर काम करती है, फंक्शन के ऊपर काम करती है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हम आपको समझाते हैं। ठीक है, आ, ये, ये आप क्या कर सकते हैं, ये फंक्शन, बहुत सारे फंक्शन बना बना के आप इस पे काम कर सकते हैं। ये फंक्शन हो गया, ठीक है, देन उसके बाद आप नीचे एक फंक्शन बना दिए। ठीक है, तो ये प्रोसीजर में काम करती है। ठीक है, देन जो C++ है वो किसके बेस पे काम करती है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है, उप्स के बेस पे ये काम करती है। अब इसमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बहुत सारे कॉन्सेप्ट आते हैं, जैसे क्लास हो गया, ठीक है, ऑब्जेक्ट हो गया, इनहेरिटेंस हो गया, ठीक है, ओवरलोडिंग हो गया, ये सारी चीज़ें हम C++ में देख पाते हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें सी में नहीं होती है, ठीक है। सी में क्लास और ऑब्जेक्ट का कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं होता है। जावा भी क्या है, pure object oriented programming language है, ठीक है। अब इनका ओरिजिन हम देखते हैं कि जो हमारा सी लैंग्वेज है वो किसके बेस पे होता है, असेंबली लैंग्वेज पे होता है। अब आपके मन में एक डाउट आया होगा कि असेंबली लैंग्वेज क्या है। देखो जो हमारा हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वहाँ पे हम क्या करते हैं, सारी चीज़ें इंग्लिश में लिखते हैं, ठीक है, जैसे कि एक नॉर्मल लैंग्वेज है उसमें लिखते हैं जो कि इजीली अंडरस्टैंड है, ठीक है। लेकिन जो असेंबली लैंग्वेज है, देखो सबसे पहले होता है मशीन लेवल लैंग्वेज, ठीक है। अब मशीन लेवल लैंग्वेज क्या है, जहाँ पे जीरो एंड वन का यूज करके आप प्रोग्राम लिखते हैं। देन उसके बाद आया असेंबली लैंग्वेज। अब असेंबली लैंग्वेज में क्या होता है कि आप न्यूमेरिक प्लस अल्फाबेट अल्फाबेटिक दोनों का यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमने क्या लिखा, मल ट्वेंटी फाइव फाइव, मतलब फाइव और ट्वेंटी फाइव का मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। ऐसे ही होगा एट डीब, ठीक है, सब। तो ये सब क्या है, ये है, इसे हम क्या बोलते हैं, असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज में क्या होता है कि आप न्यूमेरिक वैल्यू भी यूज कर सकते हैं, अल्फाबेटिक वैल्यू भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं, ठीक है। न्यूमेरिक और अल्फाबेटिक दोनों सिंबल यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और जो हमारा हाई लेवल लैंग्वेज है वहाँ पे क्या आप बिल्कुल इंग्लिश यूज कर सकते हैं, जो कि समझने में काफ़ी ज़्यादा ईजी होती है, ठीक है। नाउ तो आपको ये समझ में आ गया सी का कि सी जो होता है उसका ओरिजिन क्या है, तो वो बेस्ड होता है असेंबली लैंग्वेज पे, और जो हमारा C++ है वो वो बेस्ड होता है सी लैंग्वेज पे, ठीक है। और जो हमारा जावा है वो C and C++ दोनों के ऊपर बेस्ड होता है, ठीक है। अब यहाँ पर डेवलपर, ठीक है, इनको किसने डेवलप किया और कब डेवलप किया, तो ये जो हमारा सी है वो 1972 में डेवलप हुई थी, ठीक है। और जो C++ है 1979 में डेवलप हुआ, ठीक है, और 1991 में डेवलप हुआ जावा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आया, सी आया, सी के बाद C++ आया, इसमें कुछ इंप्रूवमेंट करते करके देन इसके बाद इसमें कुछ इंप्रूवमेंट करके हमारे पास आता है जावा, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब ट्रांसलेटर क्या होता है, आइए वो समझ लेते हैं। तो मान लीजिए हमारा जो सी में लैंग्वेज है, ठीक है, C++ में लैंग्वेज है, ठीक है, और जावा में है, ठीक है, इसमें तो हमने अपना प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिख दिया, लेकिन हमारा जो मशीन है वो क्या समझ पाता है, मशीन लेवल लैंग्वेज, ठीक है। तो मशीन लेवल लैंग्वेज पे जाने के पहले हमें किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, असेंबली लैंग्वेज में, ठीक है। तो इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा असेंबली लैंग्वेज में। तो असेंबली लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए, ट्रांसलेट करने के लिए हमें यहाँ पे यूज होता है कंपाइलर का, ठीक है। तो हम किसका यूज करते हैं भाई, कंपाइलर का, ठीक है। कंपाइलर का यूज करके जो हमारा सी लैंग्वेज है उसे हम कन्वर्ट कर पाते हैं किसमें, असेंबली लैंग्वेज में।
सेम ऐसे ही C++ में भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंपाइलर का यूज करते हैं, लेकिन जावा का जो जावा जो होता है, ठीक है, इसको हमें असेंबली लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है, तो इसके लिए हमें कंपाइलर प्लस इंटरप्रीटर दोनों का यूज करना पड़ता है, ठीक है। आपको अब कंफ्यूजन होगी कि कंपाइलर क्या है, इंटरप्रीटर क्या है, तो इसके लिए हमारे चैनल पे जाइए, वहां पे आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को आप इजीली देख सकते हैं, ठीक है। आपका पूरा डाउट है वो क्लियर हो जाएगा कि कंपाइलर और इंटरप्रीटर में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कंपाइलर प्लस इंटरप्रीटर का यूज करते हैं ट्रांसलेट करने के लिए, ठीक है। तो अब आते हैं हम नीचे प्लेटफॉर्म डिपेंडेंसी। तो जो हमारा सी है वो क्या है, प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट है, ठीक है। जो C++ है ये भी प्लेटफॉर्म डिपेंडेंट है, लेकिन जो जावा है वो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, ठीक है। अब कोड एग्जीक्यूशन क्या होता है, तो यहाँ पे डायरेक्ट आपका जो कंप्यूटर है उसके ऊपर, जो आपका सिस्टम है उसके ऊपर कोड डायरेक्ट एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। C++ में भी यही होता है, लेकिन यहाँ पे जो हमारा एग्जीक्यूट होता है कोड वो होता है JVM पे, ठीक है, जावा वर्चुअल मशीन, ठीक है। तो जावा वर्चुअल मशीन पे हमारा कोड क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अप्रोच क्या लगती है, ठीक है, तो सी में लगती है टॉप डाउन अप्रोच, ठीक है। C++ में बॉटम अप अप्रोच लगती है और जावा में क्या होता है, बॉटम अप अप्रोच होता है, ठीक है। अब टॉप डाउन अप्रोच क्या होता है और बॉटम अप अप्रोच क्या होता है, सबसे पहले आपको हम थोड़ा सा उसे समझा देते हैं, ठीक है, कि टॉप डाउन अप्रोच क्या है और बॉटम अप अप्रोच क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं टॉप डाउन अप्रोच की, ठीक है। टॉप डाउन अप्रोच में क्या होता है कि आप ऊपर से सॉल्व करते हुए आते हैं चीजों को, ठीक है। ये मान लीजिए एक मॉड्यूल हुआ, ठीक है, आपने इसे क्या किया, सब मॉड्यूल में डिवाइड कर दिया, ठीक है। देन उसके बाद इसे सब मॉड्यूल में डिवाइड कर दिया, ठीक है, और फिर इसको भी सब मॉड्यूल में डिवाइड कर दिया, ठीक है, और इसे भी सब मॉड्यूल में डिवाइड कर दिया, ठीक है, और इसे भी सब मॉड्यूल में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, टॉप से डाउन में आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन यही सेम बॉटम अप क्या होता है, तो बॉटम अप में आपको दिखाते हैं। बॉटम अप में क्या होता है कि आपके पास एक सब मॉड्यूल पहले आप बना लेंगे, ठीक है, एक सब मॉड्यूल आप यहाँ पे बना लिए, फिर इन दोनों को क्या करेंगे, आप कंबाइन करके एक सब मॉड्यूल बनाएंगे, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे आप फिर से ऊपर जाएंगे, ठीक है, और फिर ऊपर ऐसे नीचे से हम ऊपर जाते हैं, ठीक है, और फिर यहाँ पे हम अपना मॉड्यूल बनाते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे बेसिकली नीचे से टॉप पे जाते हैं, ठीक। तो आपको टॉप डाउन समझ में आ गया, बॉटम अप आपको समझ में आ गया, हम बॉटम से अप में जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आप आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। तो इसे हम क्लियर कर देते हैं अपने स्क्रीन को, ठीक है। देन उसके बाद हम आगे मूव करते हैं और आगे हम अपना डिफरेंस देखते हैं, ठीक है। तो अब हमारा अगला डिफरेंस क्या है, ठीक है, उस पर हम बात कर लेते हैं। तो हमारा अगला डिफरेंस है फाइल जनरेशन, ठीक, ठीक है। तो यहाँ पे dot E X C file generate होती है यहाँ पे भी, और यहाँ पे कौन सी फाइल जनरेट होती है, डॉट क्लास, ठीक है।
फ़ाइल जनरेशन के बाद अब हम देखते हैं प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव। अब प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव क्या होता है, सबसे पहले वो हम समझ लेते हैं। मान लीजिए ये हम, हमने एक प्रोग्राम लिखा, ठीक है, तो हम प्रोग्राम लिखते हैं तो यहाँ पे हमने लिख दिया हैश, हैश इंक्लूड आईओ स्ट्रीम, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आईओ स्ट्रीम, स्ट्रीम एक पैकेज है, ठीक है, इसमें बहुत सारे फंक्शन डिफाइन है जो कि इस प्रोग्राम में हम यूज करने वाले हैं। तो हैश इंक्लूड का मतलब क्या हुआ, हैश लगा दिया हमने तो ये प्री प्रोसेसर हो गया। मतलब इस प्रोग्राम को चलाने से पहले ये जो फाइल है, ठीक है, ये पहले से लाइब्रेरी बनी हुई है, इस फाइल को लेके यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है, ठीक है। अब हैश डिफाइन मतलब क्या हुआ, जैसे मैंने बोल दिया हैश डिफाइन, ठीक है, रेडियस थ्री पॉइंट फाइव, तो अब जहाँ पे मैं रेडियस लिखूँगा वहाँ पे ऑटोमेटिक, ठीक है, प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने से पहले क्या करो कि हर जगह पे 3.5 वैल्यू यहाँ पे डाल दो, ठीक है, जहाँ जहाँ पे रेडियस लिखी हुई है वहाँ पे 3.5 डाल दो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो सी होता है सपोर्ट हेडर फाइल, ठीक है, हैश टैग इंक्लूड, हैश टैग डिफाइन, और ये क्या होता है, ये भी सपोर्ट करता है, ठीक है, हैशटैग हेडर हैशटैग डिफाइन, ठीक है। और यहाँ पे लेकिन हम क्या करते हैं, यहाँ पे यूज करते हैं पैकेज, ठीक है, पैकेज को हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो वो चीज़ें हम, इसका अभी हम एक एग्जांपल देखेंगे, वहाँ पे आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो कीवर्ड होता है ये 32 कीवर्ड सपोर्ट करता है, ये 63 और ये क्या करता है 50। अब कीवर्ड क्या है, ठीक है, तो दो चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, कीवर्ड एंड वेरिएबल, ठीक है। कीवर्ड क्या होता है और वेरिएबल क्या होता है। अब देखो कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनती है, ठीक है, तो उसके जो डेवलपर हैं वो कुछ यहाँ पे वर्ड फिक्स्ड कर लेते हैं, ठीक है, कि इसका मतलब ये होगा, जैसे कि इंट का, इंट हमने बोल दिया, ठीक है, तो इंट मतलब क्या होता है, इंटीजर होता है, ठीक है, फ्लोट हो गया, ठीक है, फ्लोट, फ्लोट हो गया, ठीक है, तो ये सब कीवर्ड है, ये पहले से डिफाइन है इनका मतलब। और वेरिएबल क्या होता है कि वेरिएबल मतलब कि आप कोई भी नाम, कोई भी चीज़ें अपने हिसाब से डिफाइन कर सकते हैं। कि जो हमारा सी है उसमें 32 कीवर्ड होते हैं, ठीक है, C++ में 63 कीवर्ड होते हैं और जावा में कितने होते हैं, 50 होते हैं, मतलब इतने वर्ड क्या है, रिजर्व है, ठीक है, जब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ये बनी, ठीक। अब जो डाटा टाइप होता है वो उसमें मान लीजिए एक यूनियन होता है, एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो ये जो सी होती है वो इसे सपोर्ट करती है, C++ भी सपोर्ट करता है, ठीक है, लेकिन जो जावा होता है वो इसे सपोर्ट नहीं करता है, ठीक। तो आपको पता चल गया होगा कि जो हमारा क्या है, आ, ये यूनियन है और स्ट्रक्चर है, इसको हमारा जावा जो है वो सपोर्ट नहीं करता है। नाउ आगे हम बात करते हैं, तो आ, आज आगे हम बात करने वाले हैं इनहेरिटेंस का, ठीक है।
तो इनहेरिटेंस क्या होता है सबसे पहले हम वो देख लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पे एक हमने प्रोग्राम लिखा, ठीक है, यहाँ पे एक हमने प्रोग्राम लिखा, ठीक है, और ये भी प्रोग्राम क्या है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से यूज कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से हम बहुत सारी प्रॉपर्टी क्या कर सकते हैं, इनहेरिट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो हमारा सी है वो इसको क्या करता है, सपोर्ट नहीं करता है, यहाँ पे कोई इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। लेकिन जो हमारा C++ है ये इनहेरिटेंस को क्या करता है, सपोर्ट करता है। और जो हमारा JAVA है वो क्या करता है, वो इनहेरिटेंस का सपोर्ट करता है, लेकिन इनहेरिटेंस बहुत टाइप के होते हैं, ठीक है। तो जो मल्टीपल इनहेरिटेंस होता है ना, उसको हमारा JAVA सपोर्ट नहीं करता है ना। तो अभी हम बात कर लेते हैं ओवरलोडिंग पे। तो जो हमारा सी है, ठीक है, वहाँ पे नो ओवरलोडिंग, ये ओवरलोडिंग को सपोर्ट नहीं करता है। लेकिन जो हमारा C++ है ये फंक्शन ओवरलोडिंग को सपोर्ट करता है, और जो JAVA है वो ऑपरेटर ओवरलोडिंग को सपोर्ट नहीं करता है, बाकी फंक्शन ओवरलोडिंग को सपोर्ट करता है। नाउ आगे हम चलते हैं और यहाँ पे अगला डिफरेंस देखते हैं, ठीक है। तो ओवरलोडिंग वाला हमने देख लिया, ठीक है। अब पॉइंटर का जो कॉन्सेप्ट होता है उसको सी क्या करता है, सपोर्ट करता है, C++ भी इसे सपोर्ट करता है, लेकिन जो JAVA है वो इसे सपोर्ट नहीं करता है। अब पॉइंटर क्या होता है सबसे पहले हम समझ लेते हैं, ठीक है। मान लीजिए int a equal to five है, ठीक है। तो ये जो a है, ठीक, इसको एक मेमोरी एलोकेट हो गई, ठीक है। मान लीजिए ये a इक्वल टू फाइव को एक मेमोरी एलोकेट हो गई, लेकिन ये मेमोरी कहाँ पे एलोकेट हुई है उसका कुछ एड्रेस होगा, फाइव सिक्स सेवन मान लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो एड्रेस है वो कहीं पे स्टोर होता है, ठीक है। ये वाला एड्रेस यहाँ पे स्टोर होगा, ठीक है। तो पॉइंटर का मतलब क्या है कि अगर आपने एक पॉइंटर बनाया, ठीक है, इंट स्टार ए, तो ये क्या करेगा, इस एड्रेस को पॉइंट करेगा, ठीक है, कि जो ए नाम का वेरिएबल है उसका एड्रेस क्या है उसको पॉइंट करता है। तो इसमें सी में सपोर्ट करता है, C++ में भी सपोर्ट करता है, और सी JAVA में क्या करता है, सपोर्ट नहीं करता है, ठीक। आपको हीप में मेमोरी एलोकेट करानी है, ठीक है, या मेमोरी एलोकेशन करानी है, तो यहाँ पे सी में आपको यूज करना पड़ेगा मेलोक कैलोक, ठीक है। आ, लेकिन अगर आपको यही C++ में काम करना है तो आपको यूज करना पड़ेगा न्यू या डिलीट, ठीक है। और आपको JAVA में अगर यूज करना है, ठीक है, एलोकेशन, तो आपको गार्बेज कलेक्टर यहाँ पे होता है, ठीक है। अब एक्सेप्शन हैंडलिंग जो होता है वो सी में सपोर्ट नहीं करता है, C++ में सपोर्ट करता है, और JAVA में भी क्या करता है, सपोर्ट करता है, ठीक है। अब जो टेम्पलेट होते हैं, ठीक है, वो क्या होता है, वो C++ में सपोर्ट करता है, ठीक है, सी में सपोर्ट नहीं करता है और JAVA में सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है। अब क्या होता है, आपको जाना है टेम्पलेट क्या होती है, तो इसके लिए एस टी एल आपको थोड़ा बहुत आनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको एस टी एल पे वीडियो चाहिए तो बिल्कुल हमें बताइए, हम एस टी एल पे वीडियो बना देंगे, ठीक है। एक्सेप्शन हैंडलिंग पे आपको वीडियो चाहिए कि उसके ऊपर भी हम वीडियो बना देंगे, ठीक है ना। तो अब हम ने, नेक्स्ट क्या देखने वाले हैं, डिस्ट्रक्टर्स, ठीक है। तो ये क्या करता है, सी जो है ये इसे सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, और C++ इसे सपोर्ट करता है, और सी जो हमारा JAVA है, ठीक है, वो भी इसे सपोर्ट नहीं करता है। मल्टी थ्रेडिंग और इंटरफेस, इसे जो सी है वो नॉट सपोर्टेड, ठीक है, C plus plus not supported, लेकिन हमारा जो JAVA है वो सपोर्ट करता है, ठीक है। डाटाबेस कनेक्टिविटी, इससे सी क्या होता है, नॉट सपोर्टेड, ठीक है, और C++ भी इसे सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन हमारा जो JAVA है वो सपोर्ट करता है, ठीक है। अब मान लीजिए हमारा एक डाटाबेस है MySQL, ठीक है, तो इसको अगर कनेक्ट करना है हमारे प्रोग्राम से, ठीक है, तो आप सी और C++ में इसे कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप JAVA के थ्रू इसे क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे जो स्टोरेज क्लास होती है, ठीक है, वो ये जो हमारा सी है वो सपोर्ट करता है, जैसे कि ऑटो हो गया, स्टर्न हो गया, ठीक है, और C++ भी इसे सपोर्ट करता है, लेकिन जो JAVA है वो इसे सपोर्ट नहीं। तो हमने अभी काफ़ी बहुत सारे डिफरेंस देख लिए। तो अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो ये सारे डिफरेंस लिख के आप अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हैं, ठीक है। आपके एग्जाम में अगर आएगा तो सी और C++ में डिफरेंस आएगा या C++ और JAVA में डिफरेंस आएगा, ठीक है। तीनों में एक साथ कभी भी डिफरेंस नहीं आएगा, लेकिन हमने यहाँ पे तीनों कवर कर लिया। नाउ अब हम आगे चलते हैं और देख लेते हैं कि अगर आपको सिंपल हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना है, ठीक है, तो आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लिखते हैं तो जो आपका पहला होता है, ठीक है, जो पहला प्रोग्राम होता है वो क्या होता है, हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना, ठीक है। तो अगर आप C++ में अगर आप इसको हेलो वर्ल्ड प्रिंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपने हेडर फाइल यहाँ पे इंक्लूड कर लिया, ठीक है, हैशटैग इंक्लूड कोनियो डॉट एच, ये ऑप्शनल है, इसे आप लिख भी सकते हैं नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने मेन लिख लिया और यहाँ पे कोई भी चीज़ें हमें प्रिंट करानी होती है स्टेटमेंट, तो आपको यूज करना होता है सी आउट का, ठीक है। सी आउट मतलब ये चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी, तो इसका जो आउटपुट आएगा वो कितना आ जाएगा, हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अगर कोई भी चीज़ें इनपुट लेनी है तो उसके लिए आपको यूज करना पड़ता है सी इन का, ठीक है। और एक मान लीजिए ए नाम का वेरिएबल है तो इसके अंदर आप इनपुट ले सकते हैं, ठीक। नाउ ये आपको C++ समझ में आ गया। अब हम यहाँ पे JAVA का देखते हैं। तो JAVA में आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले क्लास बनाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपने क्या किया कि फाइल को इंक्लूड किया, लेकिन यहाँ पे आपको क्लास बनाना पड़ेगा, ठीक है। आदित्य नाम का हमने एक क्लास बना लिया, ठीक है। उसके बाद ये मेन मेथड हो गया, ठीक है। और उसके बाद हमें कोई भी चीज़ें JAVA में अगर प्रिंट करानी होती है तो हम यूज करते हैं system dot out dot print, ठीक है। तो उसके बाद हमने यहाँ पे वेलकम प्रिंट करा लिया। यहाँ पे जो भी चीज़ें आप लिखेंगे, ठीक है, ये डबल कॉमा के अंदर वो चीज़ें यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगी। और इसको हम क्या बोलते हैं, स्ट्रिंग बोलते हैं। मतलब कि आप कोई भी स्ट्रिंग यहाँ पे लिखेंगे वो चीज़ें प्रिंट हो जाएंगी हमारा आउटपुट में। तो इसका आउटपुट कितना हो जाएगा, वेलकम, ठीक है।
अब आपको यही सेम चीज़ें किसमें सी में करनी है तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपने C++ में देखा, यहाँ पे जावा में देखा और सी में क्या देखा कि यहाँ पे आप फिर से हेडर फाइल इंक्लूड कर लीजिए, मेन फंक्शन हो गया, ठीक है। अब आपको कोई भी चीज़ें यहाँ पे प्रिंट करानी है तो आप प्रिंट एफ फंक्शन का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी इनपुट लेना है तो आप स्कैन एफ फंक्शन का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आप जब देखेंगे ध्यान से तो C++ और C का प्रोग्राम काफ़ी ज़्यादा मिल, मिलता है, ठीक है, एक दूसरे से, ठीक है। तो इसको C को ही इम्प्रूव करके हमने क्या बना दिया, C++ बनाया, और C++ को इम्प्रूव करने के बाद हमने क्या बना दिया, जावा बना दिया, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी डिफरेंस, ठीक है, और ये हमने एक प्यारा सा छोटा छोटा एग्जाम्पल लिया, तो वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। तो अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो अपने व्हाट्सअप ग्रुप में भी शेयर करना मत भूलना, ठीक है। और अगर आपको मज़ा आया हो, ठीक है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much. और कमेंट में बता देना कि अगला डिफरेंस आपको किस पे चाहिए। Thank you so much.